ससुराल वालों यहां आकर बहुत खुशी हुई है और आज इस भारत जोड़ो न्याय यात्रा में भाग लेते हुए मुझे बहुत बहुत खुशी हो रही है खास तोर से क्योंकि आज इस यात्रा में पहली बार में अपने ससुराल वालों के साथ आही हूँ तो आपको याद होगा बोलू आपको याद होगा मैं दो साल पहले यहां आई थी याद है बड़ी मीटिंग हुई थी बोलने दो भाई आपको याद होगा 22 में मैं यहाँ आई थी मीटिंग हुई थी बड़ी अरे बहुत बात सुनने दो सुनने दो और रोट्चों भी हुआ था मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि तब से आज तक कुछ बदला है उस समय चुनाओ था इधान सभा का आपने भाजपा को जिताया योगी जी को जिताया दो साल और उनको मौका मिला है मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि जो आपकी समस्याएं जो आपकी असली समस्याएं आपका दुख है जो महंगाई है जो बेरोजगारी है जो रोज रोज इन परीक्षाओं में जो पेपर लीक हो रहे है जिनके लिए नौजवान बच्चे आपके बच्चे महनत करते हैं पढ़ते हैं फीज भरते हैं ये सिलसिला अभी तक जारी है कि नहीं कि पेपर लीक होते रहते हैं बताएए जारी है तो जब आप दो साल बात सरकार चुन रहे थे आप चुनाओं में अपना वोट डाल रहे थे तो मैं जानना चाहती हूँ कि आप क्या सोच रहे थे क्या आपने सोचा सुनिए क्या आपने सोचा कि यहां का विकास होगा सोचा था अब यहाँ पर पीतल के कारबार है क्या आपकी तरक्की हुई है हुई है जितनी भी मदद आपको सरकार से मिलनी थी वो बंद हो गई उपर से GST और जितना काम कर रहे थे उसका साथ आधा काम कर रहे हो गयाँ मुश्किले कम हुई है या बढ़ी है बढ़ गई है यहां नौजवान है सारे उस समय मैंने पूछा था रोजगार मिलता है आज रोजगार मिल रहा है तो यह जो मेहनत कर रहे हो जो चार-चार बजे सुबह पुलिस में भरती होने के लिए दौर लगाते हो दो सेना में भरती होने के लिए दौर लगाते हो उसके जब परीक्षा लिखते हो, उसके लिए फीज भरते हो, माबाप मेहनत करके टूशन में भेजते हैं ये सब करने के बावजूद क्या होता है आपको मालूम है कि 28 लाख बच्चों ने UP के 28 लाख बच्चों ने पुलिस का भरती का इंतिहान दिया है 28 लाख, सोचो इसका मतलब है कि UP के लगपग हर गाओं में से चार या पांच नौजवानों ने ये परीक्षा दी एक आशा थी, एक उमीद थी उनके मन में, ये नहीं कि मुफ्त में कुछ मिल रहा है, पढ़के पढ़के, महनत करके वो चाहते थे अपनी परीक्षा में पास हो क्या हुआ? पेपर लीक हो गया हो गया अब जब मैं यहां आई थी 22 में तो मैंने आप से कहा था कि हमने एक घोशना पत्र बनाया था, उसमें हमने एक पूरा प्लान बनाया था, प्यूरी योजना बनायी थी, कि यह जो पेपर लीक बार-बार होते हैं, इसको रोकने की क्या योजना हो सकती है, उसमें जॉब कैलेंडर था, उसमें यह था कि एक कुमिशन बनेगा और जितनी भी यह, जितना भी अन्याय हुआ है, उसको ठीक करने का काम होगा, और जॉब कैलेंडर में हर जो भी डेट था, परीक्षा का डेट, नियुक्ती की डेट, सारी पहले से तै, और जो उसे इधर उधर होता, उसके खिलाफ करवाई होती तो यह तो दो तीन मुद्दे हैं, पूरे दस मुद्दो का हमने पूरा प्लान बनाया था, तो मैं आप से सीधी सीधी बात कहना चाहती हूँ, देखो चुनाओ फिर से आ रहा है, आ रहा है की नहीं? फिर से आपको अपना मत डालना पड़ेगा, अब आप खुदी देख रहे हो, खुदी देख रहे हो बार बार भाजपा की सरकार आ रही है केंद्र में आ रही है प्रदेश में आ रही है, आपकी बेरोजगारी बढ़ रही है, आपकी मुश्किलें बढ़ रही है, तब किसान अंदोलन कर रहे थे दो साल पहले आज किसान अंदोलन कर रहा है तब सड़क पे बैठे थे ठंड में सर्दी में, आज बैठे हैं, तब उनकी सुनवाई नहीं थी, आज उनकी सुनवाई नहीं है, और इसी तरह से आप सोचिए, जब जब बुल्डोजर चलता है इनका, तो किसके घरों पे चलता है, किसके घरों पे चलता है, जोर से बोलो, उसके घर पे बुल्डोजर चला जो ये पेपर लीक के घोटालों से पैसे खाये जा रहा है उन लोगों के जिनों निक पैसे खाये हैं जो बार बार ये घोटाला करते हैं बार बार लीक कराते हैं उनके घरों में बुल्डोजर चला नहीं चला ना सोचिए यह सब बहुत बड़ी बड़ी बाते हैं दिखावे के लिए यह जितने बड़े बड़े इश्टिहार आपको दिखते हैं जिसमें आपको दिख रहा है कि बहुत तरक्षित हो रही है जब तक आपकी तरक्षित नहीं होगी तो मैं सिर्फ आपको मैंने उस समय भी बोला और अभी भी बोल रही हूँ, अपने अनुभव को देखो, कि भाई पात सालों में, दस सालों में मिला क्या है, नौकरी मिली, दुकान जाते हो तो सबजी खरीद पाते हो, आपको मालों में गन्ने का जो दाम है, जो आपको मिलना चाहिए सरकार से, वो हर साल, पिछले साथ सालों में हर साल सिर्फ मात्रे साथ रुपए गन्ने का दाम बढ़ा है, है कि नहीं, साथ रुपए, ठीक है, तो मानलों पात सालों में पैतिस रुपए बढ़ा होगा, और आप जब सबजी खरीदने जाते हैं तो, कितने बढ़ अदाम, आलू मिलता है, प्याज मिलती है, तमाटर मिलता है, आप जाते हो तीन चीजों को लेने के लिए घर आते हो, एक लेके, तो भी यह देखो, जब तक आपको खुद समझ में नहीं आएगा, जब तक आप अपने अनुभव पर नहीं उतरोगे, तब तक कुछ नहीं बदलने वाला, हम चीकते चिलाते जाएंगे, कुछ नहीं बदलेगा, बदलाओ तब आएगा, जब आप अपनी परिस्थितियों को समझ कर अपना वोट डालोगे, जब आप सवाल उठाओगे सरकार से, कि मुझे सबजी क्यों नहीं मिल रही है, इतनी महंगाई क्यों है, म आप अपना वोट नहीं डालेंगे, तब तक आप इसी खाई में डूबे रहोगे, इसलिए मैं आप से कहना चाहती हूँ, इस खाई में से निकलो, जब वोट डालने जाते हो, समझ के अपना वोट दो, कॉंग्रेस पार्टी के पास योजनाएं हैं, करके दिखाया हैं, और आप सब अपने ही अनुभव से ये चीज़ समझते हैं, तो आज आपके बीच आकर, मैं सिर्फ इतना कहूंगी, कि जो भी वोट आप डालने जा रहे हो, बड़ी बाड़ी बातों पे मत डालो, जो उपरी दिखावा है उस पे मत डालो, जो तुम्हारी जिन्दगी में गु जी, भारत जोड़ो यात्रा में 4000 किलोमीटर क्यों चले, इस देश को एक रखने के लिए, ये कहने के लिए कि ये देश एक है, सब एक जुठ हो जाओ, आगे बढ़ोगे, आज भारत जोड़ो न्याय यात्रा पे निकले हैं, तो इस यात्रा में न्याय शब्द क्यों हो रहा है, क्योंकि आज यहां के नौजवानों के साथ, देश के नौजवानों के साथ अन्याय हो रहा है, आज देश की महिलाओं के साथ अन्याय हो रहा है, आप मेहनत करते हैं, आपको नोकली नहीं मिलती, रोजगार नहीं मिलता, आप मेहनत करते हैं, महंगाई का सामना क किसानों का जो बकाया होता है वो नहीं मिलता। किसानों के कर्द माफ नहीं होते बड़े-बड़े उध्योग पती ओक रहे करूंगी , आज आप इस यात्रा में जुडने आए हैं। तो हमें देखने नहीं आएं। अपनी परिस्तिती को समझने आये हैं और यह समझने आये हैं कि जब तक आप बदलाव नहीं लाओगे तब तक आपकी परिस्तिती बदलने वाली है